राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधों संसकार की बादे चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज सावन मास बड़ा बुद्धवार मैं आपको सुनाने जा रहे हूँ भगवान शी गनेश्ची की कथा बंधों बुद्धवार के दिन शी गनेश्ची की कथा सुनने मात से आपके सभी बिगड़े हुए काम बंते चले जाएंगे बंधों कथा को प्रेम भाव से शर्था पुर्वक सुनना और देखना कि किस प्रकार आपके काम बिना बाधाओं के बंते चले गए बंधों यदि आपने हमारी यूट्यूब चैनल संस्कार की बाते अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरी सुने, सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जै गनेश भगवान की जरूर लिखें, बोलो गनेश भगवान की जै हो भगवान शिव ने विश्नु को शोडश उपचार युक्त गनपती पूजन की विधी बताई, तब भगवान विश्नु ने गनेश ची की सो दिव्य वर्षो तक उपासना की, उनके घोर तब से प्रसन होकर गजानन साक्षात प्रगट हुए और बोले मैं तुहारे तब से प असुर अतिप प्रबल हो गए हैं, अतैव उनके वद का उपाय कीजिए, श्रीक नेश ची ने कहा बैकुंठनात, यदि आपने पहले ही मेरा पूजन किया होता, तो अब तक असुर प्रास्त भी हो गए होते, विश्नु जी बोले गजानन, मुझे आपका प्रभाव विधि अरब भक्ति भी प्रदान करें, भगवान विश्नु की प्रात्ना संकर, गजानन ने कहा, ऐसा ही होगा रमानात, आपके हाथ उन असुरों का अतिशिक्र वद होगा, इस से चतुरानन का भे भी दूर हो जाएगा, और आपको महान यश्ट की प्राप्ति होगी, हे विश्न अब आपके करें में कोई भी घर नहीं आएगा, वर देकर भगवान गजानन अंतर ध्यान हो गए, और भगवान विश्नु महा से लोटकर अपने स्थान पर पहुँचे, जहां उन्होंने दोनों असुरों को युद्ध के लिए तयार देखा, त्री लोकी नात को वहाँ आ कर दिया, जहां उन्होंने भगवान गजानन की अरादना की थी, वह स्थान सिद्ध छेत्र के नाम से प्रसिध हो गया, शीशूची बोले, हे रिश्यों, महारिशु भ्रिगु ने सौम कांद को गनेश चरित्र का वर्नन करते हुए राजा भीम का गृतान्द भी बताया, वे बोले, राजन भीम कॉंडिन नेपुर का राजा था, उसकी पती व्रता पत्नी का नाम चारू हासिनी था, उसका दामपत्य जिवन सुक से वैतीत हो रहा था, क्रिन्तु व्रिधा अवस्था की और अगरसन होने पर भी संतान ना होने का दुख उन्हें पीडित करता था राजा ने रज्य अपने विश्वास पत्र अमात्य को सुप दिया और स्वैम वन को चल दिया, वहेवन में भ्रवन करता हुआ, महारिशी विश्वामित्र के आश्रम में पहुंचा, तो महारिशी ने उसकी ओर देखा और पूछा, तुम कौन हो और यहां किस उदेश्य से आए हो, राजा बोला प्रभो, विधर्व देश का राजा हूँ, कॉंडिन ने पूर मेरी रायधानी है, मेरा नाम भीम है, मेरी व्रिद अवस्ता आप पहुंची, लेकिन संतान सुक अभी तक प्राप्त नहीं हुआ, इसलिए आपकी सेवा में उपस्थित हुआ हूँ, मै महा रिशी ने कहा, राजन, पुर्व जनम में तुमने भगवान गजानन का अपमान किया था, फलस्वरूप इस जनम में निसंतान हो, यदि उन्हें प्रसंद कर लो, तो तुम्हें अब भी सुनतान सुक सेवन्चित नहीं रहना पड़ेगा, राजा ने पुर्व जनम के ब्रितांत की जिग्यासा व्यक्त की, तो महा रिशी विश्वा मित्र बोले महाराज, तुम्हारे कुल में बहुत पहले भीम नाम का एक अन्य प्रतापी राजा हुआ था, उसकी पतनी सुन्दर और पती व्रता थी, उससे राजा को एक पुत्र की प्राप्ती हुई, जो ग और बधिता वा विकलांकता दूर नहीं हुई, हे राजन, किसी ने राजा को प्रामश दिया, कि यदि बालक अपनी माता के साथ तीर धाटन करे, तो संभव है कि इसके रोग दूर हो जाएं, पर मर्श अनुसार, राजा के आदेश से रानी अपने पुत्र को लेकर तीर ध हाटन को चल पड़ी, मार्ग में चोरों ने उसे लूट लिया, यहां तक कि उसके पास जीवन यापन के लिए भी धन नहीं रहा, तब उसने एक शिव मंदिर में शरन ली, और बालक को वहीं छोड़ कर भिक्षा मांगने है तू एक गाम में गई, पीछे से उस मंदिर में एक धर्मग्य ब्राहमन आया, उसके शरीर के सपर्श मात्र से वहे बालक निरोगी हो गया, रानी शिवाले में लोटी, तो अपने पुत्र को सुंदर और निरोगी देखकर बड़ी प्रसन होई, उसने ब्राहमन देवता का पता लगाया, तो ग्यात हुआ कि वहे धर्मग् उन गजानन की उपासना की, तो प्रसन होकर गनेश्ची ने स्वपन में कहा कि तुम मेरे परमभक्त महारिशी मुद्गल के पास चाओ, उनके उद्यम से तुम्हारे सभी अभिष्टों की पूर्ती होना संभव है, महारिशी भ्रिगु ने कहा है सौमकांत, विश्वा मित् हीम को आगे का वृतान, सुनाते हुए कहा कि वहो दोनों मुद्गल के आश्रम की खोज में काफी समय तक जंगलों में भटकते रहें, तब बाद में एक दिनAP उन्हें वह आश्रम मिला। महां महारिशी मुद्गल को उन्हों ने अपना सब वृतान सुनाया, तो महारिशी शी गनेश के एक काक्षरी मंत्र गम के अनुष्ठान का उपदेश दिया बंधों गम शबत बहुत ही अधिक शक्ति शाली है यदि आप भी भगवान शी गनेश जी के गम शबत का बार बार जब करते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी मनो कामना पूरी ना हो सो बंधों गनेश उस्सव के दिनों में ही गम शबत का अधिक से अधिक उच्चारन करें राजा भीम ने जिग्यासा व्यक्त की महमुने आपके शिमुक से यह चरित्र सुनकर मैं अच्चरे चकित हूं एक ब्रहामन के श्रीर का स्पर्ष कर बहने वाली वायुक के स्पर्ष मात्र से यह बालक रोग रहित और सुन्दर कैसे हो गया विश्वा मित्र भोले राजन इसमें अश्चरे कैसा भगवान गजानन चाहें तो किसी भी निमिश से अभिष्ट प्रदान कर सकते हैं सुनो एक समय की बात है सिंधू देश के एक पल्ली नामक गाम में एक धनिक वैश्य रहता था उसका नाम कल्यान था उसकी पत्ने का नाम इंदू मती और पुत्र का नाम बल्लाल था एक दिन वैश्य पुत्र अपने मित्रों के साथ वन में गया वहाँ उन लोगों ने एक ऐसी शिला देखी जिस पर कोई मोर्ति सी अंकित थी उन्हों ने उसे गनेश्वर नाम देकर पूजन अरंब किया और सब ने मिलकर वहाँ एक मंड़ भना कर सब मनाया उस दिन से अपने सब मित्रों के साथ वह वेश्य पुत्र रात दिन वही रहकर गनेश्ची की उपासना करने लगा जब वे घर नहीं पहुँचे तो माता पिता को चिन्ता होना सोरभाविक था वे उन्हें ढूंठते हुए उस जंगल में आए और सब बालकों को उपासना आदी में लगे देकर उनके माता पिता आदी ने कल्यान से कहा कल्यान तुम्हारे पुत्र ने हमारे बालकों को भी पागल बना दिया है जो अरन्य में पड़ी हुई शिला का पूजन अराधन कर रही हैं इसलिए तुम अपने पुत्र को रोको अन्यथा हमें उसके साथ कठोरता का वैभार करना पड़ेगा यह सुनकर कल्यान ने उस को गिरा दिया और अपने पुत्र को मानने लगा उसने उस गनेश शिला को उठा कर दूर फैंका और सब बालकों को वहां से भगा दिया महारिश्वी विश्वा मित्र बोले है राजन इस से वैश्य पुत्र बल्लाल को मानसिक पीड़ा हुई उसने पिता से हाथ चोड़ कर निविदन किया पिता जी आप भले ही मुझे दंडित करें लेकिन उन सरवात्मा भगवान गनाध्यक्ष का अपमान ना करें वे अपने भक्तों के सभी विग्णों का हरन करने वाले वा कल्यान कारी देव हैं उनके समान अन्य कोई बड़ा देव नहीं है वेश्य ने सभी कार दूर करता है कल्यान अपने पुत्र को एक पेड़ से द्रिड़ता पुर्वक बांद कर बोला अब भी अपने भूल सभी कार कर लें और गनेश की भक्ती छोड़ कर अपने कारे में लग जा किन्तु पुत्र ने पिता की बास्विकार नहीं की वह उसे गाली देता ह पर क्रोध आ गया और उसने पिता को शाप दे डाला तुमने मुझे इस निर्जन वन में अकेला ही निर्द्यता पुर्वक बांद कर छोड़ दिया है फलस्वरूप तुम बहरे गुंगे अंधे और विकलांग होगे काफी समय वेतीत होने वावरिक्ष से बंधा रहने के क पुमल अंगों में चुब गए इससे अत्यंत पीडित होकर वह भगवान गजा नन को पुकारने लगा और अंत में उनकी और से भी निराश हो गया तो उसने आतमगात करने का निश्चे किया वह व्रिक्ष से ही सिर्फ ओडने लगा वह बालक पीड़ा और निराशा के यदि हैं तो फिर आते क्यों नहीं तभी उसने देखा कि सामने से एक ब्रामन आ रहा है उसने तुरंत बालक के बंधन खोले और सिर पर हाथ फेरते हुए कहा बस तुम्हारी पुकार सुनते ही तो मैं यहां आ गया हूँ तुमने पिता को जो शाप दिया है वह सत्त्य होग और यह स्थान तुम्हारे नाम पर बल्लाल विनायक के नाम से प्रसिद हो जाएगा इधर कल्यान का श्रीर उसी समय से रोग ग्रस्त हो गया उससे दुरगंद आने लगी वह बहरा गुंगा विकलांग हो गया उसकी दशा देखकर पत्नी को बहुत दुख हुआ वह पुत् यह तो बड़ा शुब कारे कर रहा है प्रंतु तेरे पिता की दशा बहुत दैनिया हो गई है उन्हें भी चलकर देख ले वस माता पिता की आज्या मानना भी पुत्र का परम करतव्य है बल्लाल ने उसी प्रकार शांती पूर्वक बैठे रहकर कहा माता संसारिक माता पिता तो अनित्य है यथात माता पिता तो भगवान गनेश्वर ही है जिनकी मैंने शरन ली है इन्हीं भगवान का निरादर करने के कारण पिता जी की ऐसी दशा प्राप्त हुई है पिता जी को ऐसी दशा प्राप्त हुई है उनकी सेवा करना तुम्हारा भी तो करतव्य है क्यो मैं तुमसे भी नहीं करते हूँ यहें सुनकर बल्लाल ने कहा माता मैं तो अब कुछ भी नहीं कर सकता अगले जनम में तुम एक राजा की महारानी बनोगी किन्तु तुम्हारा पुत्र गुंगा बहरा विकलांग और दुरगंध युक्त होगा उसके कारण तुम्हारा पती उस पुत्र के साथ तुम्हें भी घर से निकाल देगा फिर एक शिवाले में एक गनपती भगत ब्रहामन के सपर से तुम्हारे दक्ष नामक पुत्र का श्रीर निरोग और सुन्दर हो जाएगा ये राजन यह समस्त घटना चक्र उसी वानी के अनुसार घटित हुआ था ब तो इसे लाइक करें और शेर भी जरूर करें धन्यवाद